आज मैं अब तक का सबसे बड़ा आर्ट बनाने वाली हूँ। आज मैं बोहो आर्ट बनाऊंगी और यह painting मैंने विंडो के ग्लास को कवर करने के लिए बनाया है। वीडियो में आप देख सकते हैं यह painting इतनी बड़ी है कि मैं इसे ठीक से पकड़ भी नहीं पा रही हूँ। इसके बोर्ड को भी मैंने घर पे ही बनाया है क्योंकि मुझे विंडो के ग्लास को कवर करना था और एग्जैक्ट साइज़ का मुझे Canvas board मार्केट में नहीं मिल रहा था, तो मैंने सोचा घर पे ही मैं Canvas board बनाऊं और उसको बनाने के लिए मैंने बुकरम और गत्ते का यूज़ लिया है। तो आप भी इस वीडियो से आइडिया लेकर Canvas board घर पे ही बना सकते हैं। आपको जिस साइज़ की रिक्वायरमेंट है उतना बड़ा आप बोर्ड बनाकर उस पर कोई भी आर्ट बना सकते हैं। मैं जो यह painting बना रही हूँ उसकी साइज़ है 19 इंच बाई 46 इंच। मैंने गत्ते को 19 इंच बाई 46 इंच का कट कर लिया है और बुकरम को मैंने 20 इंच बाई 47 इंच कट किया है क्योंकि मैं इसके पीछे गत्ते स्टिक कर रही हूँ तो बुकरम को मैं फोल्ड करके गत्ते पे स्टिक कर पाऊँ, इसलिए मैंने एक एक इंच एक्स्ट्रा कट किया है। जो गत्ता मैंने स्टिक किया है आप देख सकते हैं वह फोल्ड हो रहा है, तो इसे सही करने के लिए मैं इसके ऊपर गत्ते का पीस स्टिक कर रही हूँ ताकि यह स्टिफ हो जाए और फोल्ड ना हो। जहाँ जहाँ गत्ता फोल्ड हो रहा है वहाँ मैं एक्स्ट्रा गत्ता ग्लू गन की हेल्प से स्टिक कर लूँगी। मैं जो बुकरम यहाँ यूज़ की हूँ वह पेस्टिंग बुकरम है, मतलब उसे आयरन से भी हम अगर प्रेस करें तो पेस्ट हो जाता है, लेकिन गत्ते पे यह स्टिक नहीं हो रहा था तो मैंने फेविकॉल लगा के इसे स्टिक किया है। और पीछे के साइड जब मैं बुकरम को फोल्ड करके गत्ते पे स्टिक करूँगी तो ग्लू गन से ही मैंने इसे स्टिक किया है ताकि यह स्ट्रॉन्गली स्टिक हो जाए। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप नॉर्मल बुकरम ही यूज़ करें। पेस्टिंग वाला बुकरम थोड़ा कॉस्टली होता है और वह इस गत्ते पे स्टिक भी नहीं होगा, तो इससे अच्छा है कि आप नॉर्मल बुकरम ही यूज़ करें क्योंकि हम इसे फेविकॉल से ही स्टिक कर पाएंगे। आप भी इस तरह घर पे ही Canvas board बना सकते हैं और यह बहुत ही सस्ते में बोर्ड बनकर रेडी हो जाएगा। आपको मार्केट से Canvas board ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने बड़ा सा Canvas board बनाकर रेडी कर लिया है और आप देख सकते हैं अब यह फोल्ड भी नहीं हो रहा है क्योंकि मैंने एक्स्ट्रा गत्ते का पीस इस पर स्टिक कर दिया था। पिंटरेस्ट पे मैंने एक दो बोहो आर्ट पसंद किया था, उसी से आइडिया लेकर मैं इस पे स्केच बना रही हूँ। तो पेंसिल की हेल्प से मैं पहले रफली ड्राइंग बना लूँगी क्योंकि यह बोर्ड बहुत ही बड़ा है तो मैं नहीं चाहती कि इस पर कोई भी मिस्टेक हो, इसलिए पहले मैंने पेंसिल से रफली स्केच बना लिया है, उसके बाद मैं इस पर painting करूँगी। अगर आपको स्केचिंग नहीं आती है और आपको कोई painting बनानी है तो आप उस painting का प्रिंट आउट कराकर और कार्बन की हेल्प से आप इस बोर्ड पे ट्रेस भी कर सकते हैं। आप अगर बुकरम की हेल्प से Canvas board बना रहे हैं तो एक बात का ध्यान रखें, जो आप बुकरम यूज़ कर रहे हैं वो अच्छी क्वालिटी का करें क्योंकि अगर आप ख़राब क्वालिटी का बुकरम यूज़ करेंगे तो उस पर painting स्मूथली नहीं होगी और कलर बहुत ज़्यादा लग जाएगा। मैंने इस पर बोहो स्टाइल का स्केचिंग कर लिया है। आप इस पर कोई भी आर्ट बना सकते हैं। यह बोहो स्टाइल का मैंने आर्ट इसलिए बनाया है क्योंकि इसे बनाना बहुत ही आसान है और इतना बड़ा बोर्ड पे मैं सोच रही थी कोई इजी सा ही आर्ट एक बार ट्राई करूँ। अब मैं इस पर कलर कर लूँगी। तो कलरिंग के लिए मैंने एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है। मैंने पेस्टल और नॉर्मल एक्रेलिक कलर दोनों का यूज़ करके इस पर painting किया है। अगर आपके पास पेस्टल कलर नहीं है तो वीडियो में आप देख सकते हैं मैंने वाइट एक्रेलिक कलर में एकदम थोड़ा सा ग्रीन कलर मिक्स करके पेस्टल शेड रेडी कर लिया है। इसी तरह आप कोई भी पेस्टल शेड रेडी कर सकते हैं। इसी तरह मैं डिफरेंट डिफरेंट कलर शेड को यूज़ करके इसको पेंट कर लूँगी। मैं यहाँ एक्रेलिक कलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास एक्रेलिक कलर नहीं है तो आप चॉक पेंट का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं जिस भी कलर से इस पर पेंट कर रही हूँ उसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर ले रही हूँ, क्योंकि बुकरम कलर बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। तो अगर हम पानी उसमें ऐड कर देंगे तो कलर हमारा कम यूज़ होगा और बर्बाद नहीं होगा। बहुत ज़्यादा पानी हमें ऐड नहीं करना है, थोड़ा ही पानी ऐड करना है, क्योंकि मैंने एक कलर में बहुत ज़्यादा पानी ऐड कर दिया था जिसकी वजह से बुकरम पे सलवटें आ गई हैं और painting हल्का ख़राब दिख रहा है। इसलिए मेरी तरह आप ये गलती ना करें, आप थोड़ा ही पानी उसमें ऐड करें। मैं अपने वीडियो में ट्राई करती हूँ कि जो भी गलतियाँ मैंने या आर्ट बनाने के लिए की है वह अच्छी तरह आपको बता सकूँ, ताकि आप भी वह गलती ना रिपीट करें। अगर आपको यह वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। आपके लाइक्स और प्यारे कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए और भी अच्छी वीडियोस लाऊं। मैंने इस पर पहले बैकग्राउंड कलर किया है, तो डिफरेंट डिफरेंट कलर से मैंने इसके बैकग्राउंड को कलर कर लिया है। बैकग्राउंड को कलर करने से ही यह painting बहुत अच्छा लगने लगा है। अब इस पे जो मैंने लीव्स, बटरफ्लाई और सन बनाए हैं उसको भी डिफरेंट डिफरेंट कलर से पेंट कर लूँगी। यह painting काफ़ी बड़ी थी तो मुझे इसे कंप्लीट करने में तीन से चार दिन लग गए थे। जब भी मुझे फ्री टाइम मिलता था तो मैं यह painting कंप्लीट करने में लग जाती थी। तो अगर आप भी कोई आर्ट बनाते हैं या फिर अगर आप बिगिनर्स हैं और आप कोई भी DIY या क्राफ्ट या आर्ट बनाना चाहते हैं तो पेशेंस के साथ आप उस आर्ट को कंप्लीट करें, तभी उसका रिज़ल्ट अच्छा आएगा। अगर आपको आर्ट से रिलेटेड या फिर मैं जो भी क्राफ्ट या DIY बना रही हूँ उससे रिलेटेड कोई आपको डाउट है तो आप मुझे Instagram पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। अगर आपने मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ क्लिक करके आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। मैंने online art and craft class भी स्टार्ट किया है, जिसमें आप अपने कोई भी आर्ट या फिर कोई अगर आपके पास वेस्ट मटेरियल है उसको आप रिक्रिएट करना चाहते हैं तो आप मुझसे वह आइडिया ले सकते हैं। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानकारी लेनी है तो Instagram पर आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो बस इसी तरह पेशेंस रखते हुए मैंने चार दिन में यह painting कंप्लीट की है। अभी भी इसमें आउटलाइन बाकी है और आपको कलरिंग करने के बाद यह आर्ट कैसा लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप भी इस video से आइडिया लेकर कोई आर्ट बनाते हैं तो मुझे Instagram पर उसके पिक्चर्स ज़रूर शेयर करिएगा, मैं उसको अपने स्टोरी पे लगाऊंगी। painting कर लिया है, अब मैं इस पर आउटलाइन कर लूँगी। आउटलाइन के लिए मैं स्केच पेन का यूज़ कर रही हूँ, आप एक्रेलिक कलर से भी इस पे आउटलाइन कर सकते हैं। अगर आपको भी अपने घर का कोई वॉल हाइड करना है या फिर आपके घर का कोई कॉर्नर ख़राब हो गया है तो उसे हाइड करने के लिए आप भी इस तरह का कोई painting बना सकते हैं और उसको वहाँ लगा सकते हैं, जिससे वह कॉर्नर अच्छा लगने लगेगा और आपका वॉल भी हाइड हो जाएगा। अगर आपको मेरा video अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी video मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इस तरह मैंने आउटलाइन कंप्लीट कर लिया है और मैंने बटरफ्लाई का कलर थोड़ा चेंज कर लिया है। video में आप देख सकते हैं painting में कहीं-कहीं पे आपको सलवटें दिख रही होंगी, या इसलिए हो गई है क्योंकि मैंने कलर में पानी बहुत ज़्यादा ऐड कर लिया था। तो आप यह गलती ना करें, आप कलर में थोड़ा ही पानी ऐड करें। इस painting को मैंने विंडो पे लगा दिया है और यह कुछ इस तरह लग रहा है। आपको ये आइडिया कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अगर यह video अच्छा लगा तो इस video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नए video के साथ। Till then take care and bye bye.